नमस्कार, स्वागत है आपका INN24 पर। आपके साथ मैं हूं कृति सिंह। बढ़ते हैं खबरों की ओर।
राजनांदगांव जिले के चिचोला National हाईवे पर झुरानदी पुल में अनियंत्रित होकर एक बस के पलट जाने से लगभग 30 यात्री घायल हो गए, जिनका उपचार अलग-अलग अस्पतालों में किया जा रहा है। घायलों में सबकी हालत खतरे से बाहर बताई जा रही है। इसकी सूचना मिलने पर प्रशासन में हड़कंप मच गई और छुरिया क्षेत्र के तहसीलदार अनिरुमा टोप्पो एवं जनपद सीईओ शिल्पा देवांगन, एसडीएम सुनील कुमार नायक सहित मुख्य स्वास्थ्य एवं चिकित्सा अधिकारी डॉक्टर मिथिलेश चौधरी भी मौके पर पहुंचे। अनियंत्रित होकर बस के पलट जाने से घायलों को आसपास मौजूद लोगों की मदद से निकाला गया और उन्हें उपचार के लिए चिचौला, छुरिया और राजनांदगांव मेडिकल कॉलेज अस्पताल भेजा गया है। इस मामले में छुरिया क्षेत्र के एसडीएम सुनील कुमार नायक और सीएमएचओ डॉक्टर मिथिलेश चौधरी ने कहा कि सभी घायलों की स्थिति खतरे से बाहर है।